सभी को नमस्कार। मैं मनोज मिश्रा आपके अपने YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम 16 अक्टूबर को अलवर ज़िले में दो केंद्रों पर Reet परीक्षा का पुनः आयोजन किया गया था। उस Reet परीक्षा द्वितीय स्तर की जो हुई थी उसमें हिंदी भाषा प्रथम से संबंधित जो प्रश्न पूछे गए हैं उनका <clears throat> क्या सही आंसर हो सकता है, क्या उत्तर माना जा सकता है, उसको हम लेकर के आए हैं। देखते हैं प्रश्न क्या पूछा गया था और उसका सही उत्तर क्या होना चाहिए। पहला प्रश्न है, कक्षेतर कार्यक्रम द्वारा श्रवण कौशल विकसित करने में कौन सी गतिविधि सर्वाधिक उपयोगी होगी? ऑप्शंस हैं आकाशवाणी कार्यक्रम, दूरदर्शन कार्यक्रम, सामूहिक वृहद बाल सभा कार्यक्रम या इनमें से सभी। देखिए, कक्षेतर यानी कक्षा के अलावा हमें श्रवण कौशल विकसित करना है तो ये तीनों के तीनों काम में लिए जा सकते हैं, आकाशवाणी भी, दूरदर्शन भी, बाल सभा भी, इसलिए इसमें चार नंबर सही उत्तर होगा। फिर है दूसरा प्रश्न, निम्नलिखित में से सर्वाधिक प्रभावी सहायक शिक्षण सामग्री कौन सी है? सबसे ज़्यादा प्रभावी। ऑप्शन हैं स्पर्श, श्रव्य, दृश्य श्रव्य और दृश्य। तो सबसे ज़्यादा प्रभावशाली जो सामग्री होती है वो जिसमें देखना भी हो सुनना भी हो, तो दृश्य श्रव्य शिक्षण सामग्री को सही उत्तर माना जाएगा। दृश्य श्रव्य सबसे ज़्यादा प्रभावी होती है। अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा में मूल्यांकन करते समय आप किसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण उद्देश्य मानते हैं? हिंदी भाषा हो चाहे कोई भी विषय हो, जब हम मूल्यांकन करते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है अधिगम क्षमता, कि बालकों ने कितना ग्रहण किया है, उन्होंने क्या सीखा है, उसकी जांच करना ही मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य माना जाता है। इसलिए दो नंबर अधिगम क्षमता सही उत्तर होगा। फिर है, निम्नलिखित में से सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, विद्यार्थी को रोजगार परक शिक्षा देना, विद्यार्थियों में प्रतिस्पर्धा भावना जगाना, विद्यार्थी की अधिगम क्षमता का संवर्धन करना और अध्यापक पर कार्यभार बढ़ाना। तो इसका सही उत्तर सतत व्यापक मूल्यांकन हमें करना है, तो इसका उद्देश्य होगा विद्यार्थी की अधिगम क्षमता का संवर्धन करना, कि बालकों में क्या कमजोरी है और उनको कैसे हम आगे बढ़ा सकते हैं, यही सीसीई का मुख्य उद्देश्य होगा। तीन नंबर सही उत्तर है।
पैंतीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे उपचारात्मक शिक्षण की आवश्यकता है? उपचारात्मक शिक्षण कैसे बालकों के लिए आवश्यक होता है? तो इसमें ऑप्शंस हैं दिव्यांग विद्यार्थियों को, सृजनशील विद्यार्थियों को, कक्षा स्तर अनुरूप प्रगति नहीं करने वाले विद्यार्थियों को, या अध्यापक की योग्यता अभिवृद्धि के लिए। तो उपचारात्मक शिक्षण किसके लिए ज़्यादा आवश्यक है? तीन नंबर वाला विकल्प बिल्कुल सही होगा। ऐसे छात्र जो कक्षा स्तर के अनुरूप प्रगति नहीं कर पाते हैं, ऐसे विद्यार्थियों के लिए उपचारात्मक शिक्षण की आवश्यकता होती है। फिर अगला प्रश्न है, तुम्हारे आने से मेरा मन गदगद हो गया, इस वाक्य में अशुद्धि का प्रकार है। ऑप्शन हैं अनियमित क्रियापद, विशेषण संबंधी, वचन संबंधी या अनावश्यक संज्ञापद। इसमें सही उत्तर होगा चार नंबर, अनावश्यक संज्ञापद। देखिए, तुम्हारे आने से मेरा मन गदगद हो गया, इसमें हम मेरा मन की जगह पर मैं गदगद हो गया ऐसा लिख सकते हैं। तुम्हारे आने से मैं गदगद हो गया, यहाँ मन जो शब्द है उसकी कोई आवश्यकता नहीं है, तो मन एक संज्ञा पद हो गया, इसलिए अनावश्यक संज्ञा पद प्रयुक्त होने के कारण इसमें अशुद्धि मानी जाएगी। सैंतीसवां प्रश्न है, समुचित समय लेकर किया जाने वाला कार्य अच्छा होता है, इस आशय की उपयुक्त लोकोक्ति कौन सी है? समुचित समय लेकर किया जाने वाला कार्य अच्छा है, इसका सही उत्तर है तीन नंबर, सहज पके सो मीठा होए। जो सहज पकता है यानी अपने आप पकता है समय लेकर, वही मीठा होता है, वही कार्य अच्छा होता है। तीन नंबर सही होगा। फिर आंखों से गिरना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? इसमें दो नंबर विकल्प सही बैठेगा, किसी का विश्वास खो देना, आंखों से गिरना, इसका मतलब विश्वास खो देना माना जाएगा। दो नंबर को सही उत्तर मानेंगे। उनतालीसवां प्रश्न है, हे प्रभो अब यह जीवन नौका तुम्ही से पार लगेगी, रेखांकित अंश में यह विराम चिन्ह प्रयुक्त हुआ है। ये जो विराम चिन्ह है हे प्रभु को रेखांकित किया हुआ है और इसमें ये विराम चिन्ह आ रहा है, इसको हम विस्मयादि बोधक विराम चिन्ह के नाम से पुकारते हैं। जो संबोधन होता है वही संबोधन विस्मयादि बोधक चिन्ह के नाम से पुकारा जाएगा। चालीसवां प्रश्न है, पूत सिखावे पालने मरण बड़ाई पाए, इस पंक्ति में कवि ने नारी के किस रूप को अभिव्यक्त किया है?
अभिव्यंजित किया है। तो देखिए पूरी ये पंक्ति है, पूरा पद है। ईला न देणी आपणी हालर या हुलराय, पूत सिखावे पालने मरण बड़ाई पाए। कि माता अपने बच्चे को पालने में हिलाते समय ही ये सीख देती है कि हमें इस धरती को किसी को देना नहीं है, इसके लिए मरकर के हमें यश प्राप्त करना है। तो ये वीर रस की बातें हैं, इसलिए तीन नंबर वीर रस सही उत्तर होगा। इकतालीसवां प्रश्न है, निम्न में से शुद्ध वर्तनी किसमें प्रयुक्त हुई है? सही उत्तर होगा चार नंबर पुनीत शब्द बिल्कुल शुद्ध लिखा हुआ है। बाकी औरों को देखें तो कैलाश में स तालव्य नहीं दंते स का प्रयोग शुद्ध होता है। प्रज्वलन में एक ही आधा जाएगा, दो बार नहीं आता, प्रज्वलन इस तरीके से लिखेंगे तो शुद्ध हो जाएगा। और मिष्ठान में ठ नहीं टे का प्रयोग शुद्ध होता है, ये मिष्ठान हो तब शब्द शुद्ध माना जाएगा। पुनीत बिल्कुल शुद्ध लिखा हुआ है, चार नंबर सही होगा। बयालीसवां प्रश्न है, कुसुम का सही पर्यायवाची कौन सा है? तो कुसुम का सही पर्यायवाची है एक नंबर प्रसून। प्रसून यानी फूल, कुसुम यानी फूल, एक नंबर को सही मानेंगे। कोदंड धनुष को कहते हैं, इंदु चंद्रमा को कहते हैं, तो भेक मेंढक का पर्यायवाची शब्द है। तैतालीसवां प्रश्न है, सुख दुख शब्द में कौन सा समास होगा? इसमें दो नंबर द्वंद्व समास सही उत्तर होगा। सुख या दुख यह इसका विग्रह होगा और इसमें द्वंद्व विकल्पक द्वंद्व समास माना जाएगा। फिर है, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? तद्भव शब्द है चार नंबर मार्ग शब्द जो लिखा हुआ है वो तद्भव के रूप में आता है। मार्ग अगर इस रूप में हो तो तत्सम है और मार्ग ये तद्भव के रूप में माना जाएगा। पुनीत तत्सम है, श्लाघा भी तत्सम है, युवक भी तत्सम है। पैंतालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में अव्ययीभाव सामासिक पद है? तो यहाँ पर कौन से पद में अव्ययीभाव है? तो तीन नंबर विकल्प ही सही मानेंगे। नारी ने समय समय पर ज्योति प्रज्वलित की है। इसमें जो समय समय ये पद आया है, एक ही शब्द का दोहरा हुआ है, घर घर हाथों हाथ, वैसे ही समय समय ये अव्ययीभाव समास माना जाएगा। छियालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या नाटक का तत्व नहीं है? निम्नलिखित में से क्या नाटक का तत्व नहीं है?
इसमें जो सही उत्तर है वो चार नंबर विकल्प वाला जो है वो सही उत्तर माना जाएगा। नाटक के सात तत्व माने जाते हैं। कोई भी नाटक हम लिखते हैं या पढ़ते हैं तो एक नाटक में विद्वानों के अनुसार सात प्रमुख तत्व माने गए हैं। अब वो सात तत्व कौन-कौन से होते हैं उनकी स्थिति को हम देखें तो नाटक में एक तो कथोपकथन होता है, जिसको हम एक तरह से <clears throat> मुख्य रूप से देखें पहला तत्व कथा वस्तु हो जाएगा, एक चरित्र चित्रण या पात्र होते हैं, एक कथोपकथन या संवाद होता है, एक देश काल वातावरण, भाषा शैली, उद्देश्य और अभिनेता, ये सात मुख्य तत्व हैं। उनमें सस्वर वाचन कहीं नहीं आता, इसलिए चार नंबर सस्वर वाचन सही उत्तर होगा। सैंतालीसवां है, निम्नलिखित में से किस योजना के पश्चात प्रत्येक इकाई को शिक्षण, प्रत्येक इकाई की शिक्षण योजना का निर्माण किया जाता है? देखिए, विद्यालयों में हम सबसे पहले वार्षिक योजना बनाते हैं, वार्षिक योजना के बाद में इकाई योजना बनती है और इकाई योजना के बाद में दैनिक पाठ्य योजनाओं का निर्माण होता है। तो वार्षिक योजना के पश्चात ही इकाई की शिक्षण योजना का निर्माण किया जाएगा। अड़तालीसवां प्रश्न है, भाषा प्रयोगशाला में बृहत शब्दकोश का निर्धारित स्थान कौन सा है? बृहत शब्दकोश कहाँ होना चाहिए? देखिए, इस प्रश्न के उत्तर में मैं पूर्ण रूप से कंफर्म नहीं हूं, लेकिन शब्दकोश के लिए मुख्य रूप से जो स्थिति हो सकती है कि हर मेज पर एक शब्दकोश हो, जिससे बालकों को कोई भी असुविधा हो तो तत्काल उसका वो अवलोकन कर सकें। तो मेरे हिसाब से दो नंबर विकल्प सही उत्तर होगा, बाकी इसमें मेरी कंफर्मता नहीं है, ये बोर्ड के ऊपर निर्भर करेगा वो इसमें क्या सही उत्तर मानता है। उनचासवां प्रश्न है, भाषा स्तर सुधारने के लिए यह सर्वाधिक आवश्यक सोपान है। भाषा का स्तर सुधारना है तो क्या चीज़ सर्वाधिक होनी चाहिए? तो इसमें देखिए, भाषा स्तर सुधारने के लिए मुख्य रूप से तीन नंबर वाला विकल्प सही होगा। विद्यार्थी एवं अध्यापक पुस्तकालय का अधिक से अधिक उपयोग करेंगे, पुस्तकों को ज़्यादा पढ़ेंगे तो भाषा का स्तर अपने आप सुधरेगा, इसलिए तीन नंबर विकल्प सही होगा। पचासवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से शैक्षणिक निदान की विधि नहीं है। कौन सी विधि शैक्षणिक निदान की नहीं है? इसमें हम चार नंबर को सही मानेंगे। शारीरिक परीक्षण शैक्षणिक निदान में नहीं आता, निरीक्षण विधि भी है, संचित अभिलेख भी आता है, उपचारात्मक विधि भी होती है, लेकिन शारीरिक परीक्षण को शैक्षणिक निदान का हिस्सा नहीं माना जाता है।
इक्यावन नंबर है, निम्नलिखित में से किस शिक्षण विधि द्वारा विद्यार्थियों को की मौखिक अभिव्यक्ति सशक्त होती है? कौन सी विधि है जिसमें मौखिक अभिव्यक्ति सशक्त होगी? तो वो है चार नंबर प्रश्नोत्तर विधि। प्रश्नोत्तर विधि में शिक्षक प्रश्न पूछता है, छात्र मौखिक ही उत्तर देते हैं, तो चार नंबर प्रश्नोत्तर विधि मौखिक अभिव्यक्ति को सशक्त करती है। बावनवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्राथमिक शिक्षा स्तर पर भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या है? प्राथमिक स्तर पर क्या मुख्य उद्देश्य होगा? इसमें एक नंबर विकल्प को हम सही उत्तर मानेंगे। विद्यार्थी पूर्ण मनोयोग से सुन सकें, पढ़ सकें, लिख सकें, यही प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य माना जाएगा। फिर है, भाषा का प्राथमिक रूप कौन सा है? वैसे तो सांकेतिक होता था या होता है, परंतु सांकेतिक विकल्प नहीं है, तो हम यहाँ पर एक नंबर मौखिक को ही प्राथमिक रूप के रूप में स्वीकार करेंगे। चौवन नंबर है, निम्नलिखित में से किससे मौखिक भाषा प्रयोग का कौशल विकसित किया जा सकता है? मौखिक भाषा प्रयोग का कौशल विकसित करना है तो यहाँ पर हम शुद्ध उच्चारण से ही मौखिक भाषा प्रयोग का कौशल विकसित करेंगे। उच्चारण शुद्ध होगा तो अपने आप मौखिक भाषा का कौशल भी विकसित होगा। पचपन नंबर क्वेश्चन है, सुलेख के लिए सर्वश्रेष्ठ क्या है? सुलेख में किससे सुलेख सर्वश्रेष्ठ होगा? तो इसमें तीनों ही चीज़ें इनमें से सभी सही है। प्रतिलेख से भी सुलेख हो, सही होती है, श्रुतिलेख से भी, अनुलेख से भी। तो यहाँ चार नंबर विकल्प को ही हम सही मान लेंगे। सभी सुलेख के अच्छे साधन माने जाते हैं। छप्पन नंबर है, जीजीविषा शब्द का सही अर्थ क्या है? जीजीविषा का सही अर्थ होता है जीवित रहने की इच्छा, जिंदा रहने की इच्छा जीजीविषा कहलाती है। सत्तावन नंबर है, निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग शब्द है? तो यहाँ पर ऑप्शन है आशा, सोना, दिन, भारत। इनमें आशा शब्द स्त्रीलिंग का शब्द है। आशा <coughs> यहाँ स्त्रीलिंग है, बाकी सोना महंगा हो गया, दिन ढल गया, भारत जीत गया, ये सभी पुल्लिंग के शब्द हैं। आशा मारी गई, ये स्त्रीलिंग का शब्द होगा। फिर है, बाहरी प्रोत्साहन का अपना महत्व होता है। इस वाक्य में काल कौन सा है? तो यहाँ होता है, ती है, ते है, तो एक नंबर सामान्य वर्तमान काल को हम सही उत्तर मान लेंगे। इसमें सामान्य वर्तमान काल होगा।
उनसठ नंबर है, निम्न में से देशज शब्द कौन सा है? देशज, यहाँ पर सही उत्तर है दो नंबर पगड़ी जो शब्द है वो देशज शब्द है। सावन तद्भव है जो श्रावण से बना है, खत्री एक तरह से तद्भव है जो क्षत्रिय से बना है, और खेत क्षेत्र का तद्भव रूप है। पगड़ी यहाँ पर हम देशज शब्द के रूप में मानेंगे। फिर पुस्तक को राजस्थानी में क्या कहते हैं? पुस्तक के लिए राजस्थानी का शब्द है दो नंबर पोथी। पोथी शब्द है वो पुस्तक के लिए राजस्थानी भाषा में प्रयुक्त होता है। किताब अरबी भाषा का शब्द है। ग्रंथ जो है वो एक तरह से तत्सम शब्द है, संस्कृत से आया है। पुराण अन्य एक पुस्तक विशेष का नाम, ग्रंथ विशेष का नाम है। तो पुराण इसमें मुख्य रूप से हम दो नंबर पोथी को सही उत्तर मान लेंगे। तो ये अलवर केंद्र प्रायोजित परीक्षा में हिंदी भाषा प्रथम लेवल टू पर जो प्रश्न पूछे गए उनके प्रश्न और उत्तर हैं। इन आधार पर जिन्होंने परीक्षा दी है वो अपना मूल्यांकन कर सकते हैं। धन्यवाद।